हेलो फ्रेंड्स, मैं ज्योति स्वागत करती हूँ आप सभी का आप सबके अपने चैनल jyotimaking में। तो आज मैं आप सभी को दो कलर में sweater का डिजाइन बताने वाली हूँ, जिसे आप किसी भी कार्डिगन पर अप्लाई कर सकते हैं। दो कलर में बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्यारा सा डिजाइन है। तो आज मैं आप सभी को दो कलर में डिजाइन बताने वाली हूँ। ये बहुत ही सुंदर सा डिजाइन है, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। जेंट्स का sweater हो या ब्लाउज बनाने में हो या girl boys कोई भी sweater हो उसमें आप ये डाल सकते हैं, या jeans पर पहनने वाली बंडी हो उसमें भी आप डाल सकते हैं। बहुत ही सुंदर सा ये डिजाइन है। या आप शॉल बना रहे हैं या मफलर बना रहे हैं तो उसमें भी ये डाल सकते हैं। बहुत ही प्यारा बहुत ही सुंदर सा ये डिजाइन है। तो चलिए शुरू करते हैं ये दो कलर में सुंदर और प्यारा सा डिजाइन बनाना। इस दो कलर से मैं डिजाइन बनाने वाली हूँ। आपको जो भी कलर पसंद हो उस कलर से आप बना सकते हैं। दो तो ये डिजाइन जो है उल्टी साइड से स्टार्टिंग किया जाता है। आप जिस प्रोजेक्ट में से डालना चाहते हैं ये सुंदर से डिजाइन को, उसमें सबसे पहले क्या करना है, बॉर्डर बना लीजिए, या नहीं तो आप नीचे से भी स्टार्टिंग कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ दो तीन सिलाई सीधा उल्टा करके बना ली हूँ। आप ये सिलाई पर आप फंदे डाल लीजिए और उसके बाद ये डिजाइनिंग इसमें स्टार्टिंग कर सकते हैं। नहीं तो आप बॉर्डर बना लीजिए, बॉर्डर के बाद भी ये डिजाइनिंग डाल सकते हैं। ये नीचे से भी ये डिजाइनिंग डाला जाता है। आपको जहाँ से पसंद हो वहाँ से आप ये डिजाइनिंग डाल सकते हैं। मैं कुछ बना ली हूँ, उसके बाद मैं इस पर ये डिजाइनिंग डाल रही हूँ। ये डिजाइनिंग जो है उल्टी साइड से स्टार्टिंग किया जाता है। ये फर्स्ट फंदे को उल्टा बना लेना है। उसके बाद क्या करना है, इस फंदे टोटल फंदे को तीन बार धागा लपेट करके, ऐसे करके तीन बार धागा लपेट करके टोटल फंदे को टोटल फंदे को उल्टा बना करके कंप्लीट कर लेना है। ये तीन बार धागा मैं यहाँ इस तरीके से लपेट देती हूँ और टोटल फंदे को इसी तरीके से कंप्लीट कर लेना है। ये मैं टोटल फंदे को इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ। टोटल फंदे को तीन बार इस तरीके से धागा लपेट लेती हूँ और पूरी रो मैं उल्टी साइड से फर्स्ट रो मैं पूरी सिलाई इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ। फिर मैं पुनः आप सभी को सीधी साइड से दिखाती हूँ। ये मैं फर्स्ट रो उल्टी साइड से यहाँ कंप्लीट कर चुकी हूँ और सेकेंड रो मैं सीधी साइड से आ चुकी हूँ। तो सेकेंड रो सीधी साइड से अब क्या करना है, फर्स्ट फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है। उसके बाद छह फंदे को खोलना है। वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स। यहाँ मैं छह फंदे को इस तरीके से खोल ली हूँ और एक सिलाई को इस तरीके से करके टोटल फंदे को सीधा कर लेना है। तो ये टोटल फंदे को मैं यहाँ कर ली हूँ। उसके बाद टोटल फंदे को इस सिलाई पर ऐसे करके दे देना है। तो ये मैं टोटल फंदे को इस सिलाई पर यहाँ दे दी हूँ। वन टू और ये थ्री, थ्री फंदे को मैं यहाँ छोड़ के इस तीन फंदे को इस तरीके से आगे ले आना है। तो ये मैं आगे ये तीन फंदे को ले आई हूँ। ये इस तीन फंदे को मैं यहाँ आगे ले आई हूँ, पीछे वाले फंदे को मैं आगे ले आई हूँ और ये तीनों फंदे को पहले सीधा बना लेना है। तो इसे मैं सीधा बना लेती हूँ। जो फंदे मैं पीछे से आगे की थी पहले इस तीनों फंदे को यहाँ बना लेना है। तो ये तीनों फंदे बन चुके हैं। उसके बाद इस तीनों फंदे को एक एक करके एक एक करके सीधा बना लेना है। तो इसे मैं सीधा बना लेती हूँ। दो और ये तीन। ये देखिए टोटल यहाँ छः फंदे थे और छः फंदे यहाँ बन चुके हैं। फिर क्या करना है, फिर छः फंदे को खोलना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। यहाँ छः फंदे को मैं खोल ली हूँ और ये छः फंदे को इस सिलाई पर दे देना है। ये छः फन छः फंदे को मैं इस सिलाई पर दे दी हूँ। उसके बाद क्या करना है, ये बीच से होते हुए दो, तीन, ये तीन फंदे के बाद क्या है, इस तीनों फंदे को आगे ले आना है। ये पीछे है अभी, तो इसे क्या करना है, इसे आगे ले आना है। ये मैं इसे आगे ले आई हूँ। अब क्या करना है, ये तीनों फंदे को पहले सीधा बना, फंदे को सीधा बना लेना है। तो ये तीनों फंदे को मैं पहले यहाँ सीधा बना लेती हूँ। जिस फंदे को मैं पीछे से आगे की थी, ये तीनों फंदे सीधे बन चुके हैं। अब इस तीनों फंदे को सीधा बना लेती हूँ, यानी टोटल छः फंदे को सीधा बना लेना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से ये डिजाइन बन के आएगा। तो इसी तरीके से मैं पूरी रो को कंप्लीट कर लेती हूँ। सेकेंड सिलाई, तो यहाँ सेकेंड सिलाई में पूरी रो को यहाँ कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ कुछ डिजाइन बन के कंप्लीट हो चुका है और कितना प्यारा सा ये डिजाइन लग रहा है। तो अब क्या करना है, ये दो सिलाई यहाँ कंप्लीट हो चुका है और ये मैं तीसरा सिलाई फिर मैं उल्टी साइड से आप सभी को दिखाती हूँ। तीसरी सिलाई में आ चुकी हूँ। और तीसरी सिलाई में क्या करना है, ये नीचे वाले कलर को ले लेना है और एक फंदा उल्टा बना लेना है। उसके बाद क्या करना है, टोटल फंदे में तीन बार धागा ऐसे करके लपेट करके उल्टा बना लेना है। तो ये मैं तीसरी सिलाई इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ। टोटल फंदे को उल्टा बना के इस तरीके से तीन बार धागा लपेट करके पूरी रो मैं यहाँ कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मैं तीन सिलाई कंप्लीट कर चुकी हूँ और यहाँ मैं चौथी सिलाई में आ चुकी हूँ। अब चौथी सिलाई में क्या करना है, फर्स्ट डिजाइनिंग में मैं यहाँ एक फंदे को निकाल करके और छह फंदे को खोल ली थी और छह फंदे से मैं डिजाइन बनाई थी। तो इसमें क्या करना है, दूसरा डिजाइन है ये और ये चौथी सिलाई है। तो इसमें क्या करना है, इस छह फंदे से जो मैं फूल बनाई थी इसमें से तीन फंदे लेने हैं, इस फूल से तीन फंदे लेने हैं, यानी छह फंदा इसमें है और छह फंदा इसमें है। तो तीन फंदे इससे लेने हैं और तीन फंदे इससे लेने हैं और इस बीच में ये डिजाइनिंग बनेगा। ये क्या होगा, शुरू में ये तीन फंदा एक्स्ट्रा बच जाएगा। ये तीन फंदे को आप ऐसे भी सीधा करके बना लीजिए, नहीं तो इसमें भी आप डिजाइनिंग डाल सकते हैं। तो इसे मैं ऐसे ही सीधा करके बना लेती हूँ। ये साइड वाला फंदा है, ये ऐसे ही मैं इसे सीधा बना लेती हूँ। उसके बाद मैं ये तीन फंदा बच चुका इस डिजाइनिंग का, इसे पहले खोल लेना है। वन टू और ये थ्री। फिर इस फूल के तीन फंदे को खोल लेना है। वन टू और ये थ्री। ये छः फंदे टोटल हो चुके। अब छः फंदे को इस सिलाई पर दे देना है और जिस तरीके से मैं फर्स्ट फूल में फर्स्ट डिजाइनिंग में मैं बनाई थी बस उसी तरीके से करना है। वन टू और ये थ्री, ये तीन फंदे हो चुके। उसके बाद इस तीनों फंदे को आगे ले आना है और इस तीनों फंदे को सबसे पहले सीधा बना लेना है। तो इसे मैं पहले सीधा बना लेती हूँ। वन टू और ये थ्री। उसके बाद इस तीनों फंदे को सीधा बना लेना है एक एक करके। इस तीनों फंदे को भी मैं यहाँ सीधा बना लेती हूँ, यानी टोटल छः फंदे को यहाँ मैं सीधा बना ली हूँ। और ये देखिए एक डिजाइन यहाँ बन चुका है। इसी तरीके से फिर पुनः क्या करना है, छः फंदे को खोल लेना है। तीन चार पाँच और ये छः, ये छः फंदे हो चुके हैं। अब इस सिलाई पर ये छः फंदे को दे देना है। ये छः फंदे को मैं यहाँ दे दी हूँ। उसके बाद क्या करना है, एक फंदा, दो फंदा और ये तीन फंदा हो चुका है। अब इस तीनों फंदे को आगे ले आना है और इसे पहले सीधा बना लेना है। तो इस फंदे को पहले मैं यहाँ सीधा बना लेती हूँ। एक दो और ये तीन। फिर इस तीनों फंदे को भी सीधा बना लेना है। दोस्तों ये डिजाइन इसी तरीके से पूरी रो कंप्लीट होगा। ये चौथी सिलाई है और ये देखिए किस तरीके से ये डिजाइन बन के आ रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर सा ये दो कलर में डिजाइन लग रहा है। अक्सर ये baby के sweater में हो या बंडी बनाने में हो, बहुत ही सुंदर सा ये डिजाइन लगता है। एक फूल मैं और आप सभी को बना के दिखाती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। उसके बाद क्या करना है, इस छः फंदे को इस सिलाई पर ले लेना है। ये छः फंदे को मैं इस सिलाई पर ले ली हूँ और तीन फंदे के बाद इस तीनों फंदे को आगे ले आना है। उसके बाद एक एक करके ये तीनों फंदे को सीधा बना लेना है। एक, दो और ये तीन। फिर यहाँ इस तीनों फंदे को सीधा बनाना है। एक, दो और ये तीन। ये छह फंदे भी सीधे बन चुके हैं और ये देखिए किस तरीके से डिजाइन लग रहा है। तो ये मैं पूरी रो इस तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ ये डिजाइन बन के कंप्लीट हो चुका है और कितना ही प्यारा सा ये डिजाइन लग रहा है। ये देखिए दो कलर में ये डिजाइन मैं बताई हूँ। यहाँ मैं टोटल चार ही सिलाई बना के कंप्लीट की हूँ। दोस्तों ये डिजाइन जो है बहुत ही जल्दी जल्दी बन जाता है और बहुत ही कम समय में आप ज़्यादा डिजाइन बना सकते हैं। बहुत ही जल्दी से ये डिजाइन बन जाता है, देखने में भी काफ़ी ही सुंदर लगता है। और ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही सुंदर लगता है ये डिजाइन। ओनली ये चार सिलाई यहाँ मैं बनाई हूँ और ये देखिए चार सिलाई में ही कितना सुंदर ये डिजाइन लग रहा है। दोस्तों यदि आप सभी को ये डिजाइन पसंद आया हो और मेरे ये बताने का तरीका आप सभी को पसंद आया हो, प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। यदि कोई नए हैं, पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन दबाइए, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। और इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।